Was it worth it writing such kind of an article or news report? Totally biased है, यह totally politically motivated है. अभी आप सबको पता है कि औरनात्र प्रिदेश Public Service Commission का जो पेपर जो लीग मेटर है, वो एक बर्निंग इशू होके बेठा हुआ है. तो इसका गंबिरता को देखते हुए कल मैंने Special Cabinet एक बुलाया. तो उस Cabinet में जैसे आप सबको पता है कि जैसे ही Public Service Commission में यह पेपर लिग हुआ तो सरकार के और से एक तो एक तो एनक्वारी कोमिटी हम लोग ने गठन किया और एनक्वारी कोमिटी का रिपोर्ट सरकार में आ चुका था. तो बेस अनक्वारी कोमिटी हम लोग ने केबिनेट को वहां पे बेठाया. तो एनक्वारी कोमिटी का रिपोर्ट देखने का बाद हम लोग का यह लग रहा था कि उसमें जो केबिनेट में जो डिसिजिजन हुआ है जस्ट आप लोग को में कॉम्मुनिकेट कर देगा. तो उसको हम लोग कॉम्मुनिकेट करेंगे स्टाफ सेलेक्शन बोर्ट और पब्लिक सर्विस कोमिशन दोनों को कि इसमें हम लोग सरकार के और से एक ब्रॉट ली एक एसोपी बना के दोनों ओगनाईसेशन को देगे और देकिन देलिवेट एन डेकित मेकित मोर चाहिए पहले भी 2014 में भी कुछ इसकारण से कुछ हुआ था तो यह सो प्रैक्टिस को बन करने के लिए वी हैब डिसाइड़ देट इनकमिंग सेशन एक हम लोग को एक स्पेशल लोग करेगा ताकि पेपर लिक मैटर को बन किया जाए और स्टिक से स्टिक एक्शन हम लोग किस प्रकार से लिया जाए तो इस्पेशल लोगी टेबल इंदी अपकमिंग सेशन तो तीसरा में यह है कि यह चीज़ क्लियरली हम लोग को जानना चाहिए कि पब्लिक सर्विस कोमिशन इसन ऑटोनमस बोडी गॉवर्मेंट का उसमें डिरेक्ट कोंट्रोल नहीं होता है से इंग सो अभी वहां पे जिदनी भी जो स्टाफ है वो पूरा फब्लिक सर्विस कोमिशन अपना ही स्टाफ है सरकार के ओर से अभी यहां से से केटरी और यह जोइन से केटरी जिसको भी बेजा है उसको हम लोग ने तुरन हम लोग ने सस्पेंट कर दिया अभी सरकार जो है पब्लिक सर्विस कोमिशन का स्टाफ को इसलिए सस्पेंट करने ही पाता है क्योंकि उनका कारर अलग है तो कल का तीसर केविनेट डिसिजिजन में यह लिया कि उस कारर सिस्टेम को हम लोग सेकेटरेट के साथ में मर्ज करेंगे तो मर्जर का जो मेथडोलोजी है और एयर डिपर्टमेंट वाकाउट करेंगे तो इसका बात क्यूंकि हमारा डे वन से ही यही मेरा यह निन्ने था कि इस बार का जो पेपर लिग होने का बात इट वास टॉटल सेट बेक इतना मेहनत करके अपना कॉलेज और युनिर्सिटी स्पास करके इतना मेहनत से जो प्रिपेर्शन जो किया है उन लोग के लिए बहुत बड़ा सेट बेक है तो डे वन से माई एजेंडा वस वेरी क्लियर कि टॉप टुबटम एक ओवर्वालिंग होना चाहिए और उस जो इसमें एक सिस्टेम से जाना पड़ता है जैसे मैंने कहा कि पाब्ली सर्विस कोमिशन जो है एक ओटनमस बोडी होते है तो जैसे हम लोग ने अभी सरकार से जो गिया उसको हम लोग सस्विन कर दिया अभी नेक्स टेप जो है जो एए डिपर्मेंट कल हम लोग मर्जर का हम कर लिया तो जैसे ही मर्जर का ओके हो जाएंगे तो वहां से भी स्टाफ जो है पूरा हम निकाल लेंगे तो इस प्रकार का अभी हम लोग ने इनिशेटिव हम लोग ने शुरूबात ये किया हुआ है देखिए इस पूरा जो वीशी को लेके क्यूंकि जनता में एक हुआ है उसको हम लोग ने अभी cvai को हम लोग ने रेकूमेंट कर दिया है तो cvai को अभी डेली में भी फूल आफ हो रहा है हमारा यूनियन मिनिस्टर खिरेंजी भी cvai का डिरेक्टर को रिक्रूस किया कि यह बहुत एमर्जेंसी एक मैटर है cvai जल से जल यहां आके इ एक नया एक हम लोग फिर दुबारा इसको हम लोग खड़ा करें। First and foremost, आज दिदे भी आप लोग आई होए है, यॉर्ण जर्नलिस्ट, जर्नलिस्ट का एक एतिक्स होता है। Just ask that, you know, after reading that Eastern Sentinel, that paper, और अपना आपको पूछे, Was it worth it writing such kind of an article or news report? Totally biased है, यह totally politically motivated है, और ठीक है कोई बात नहीं, politically motivated हो सकता है, Because you know, we are all in a democratic country, we all can be influenced by political parties, that's not an issue. But as a media agency, जो आप किसी को reporting करता है, और जो communal का language वहां पे डालके आप insight करने का कोशिस करता है, क्योंकि और नाचल प्रेदेश में बहुत सारा tribes बसेवे हैं, यहां में हमारा यहां पे बहुत सारा religion भी है, यहां पे भुद्धिस है, Christian है, indigenous वाला भी है, Hindu वाला भी है, तो इस प्रकार का आप article लिखोगे तो लोगों में सुझी गया कि इस तरह से कुछ हो रहा है क्या, तो गलत information और खास करके religion और communal basis में बिल्कुल नहीं लिखना चाहिए, इसको मैं totally condemn करता हूँ. देखे, स्टाफ सेलेक्शन बोर्ड में इनिशेली जो प्रोब्लम हुआ था, 2018 या जो भी उस येर में, तो इसका बात फिर हम लोग ने वहां पे देखा तो वहां पे SOP वगरा ठीक नहीं था, तो SOP को बहुत अच्छा से बनाया हुआ है, स्टाफ सेलेक्शन बोर्ड का, आप लोग देख सकता है, unfortunately, Public Service Commission में, being the elite agency of recruitment, वहां पे इस प्रकार का SOP नहीं था, तो इस प्रकार से, क्योंकि human nature है, human nature को जाके टेरा हो जाता है, हम लोग भी बोलने पाता है, until or unless you have a strong SOP, तो मेरा तो कहना हुए है कि SOP अच्छा नहीं होने का कारण से, जो भी आभी इंस देने के लिए, आभी CBI को मेटर अलरी दिया हुए है, and we are very hopeful कि CBI भी जल से जल आके यहां investigation भी करेंगे, but saying so, आज जिने भी हमारा media fans आप लोग जो यहां पे आये हुए है, मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि इस incident को लेके सरकार भी काफी दुखी है, हमारा जंदा भी दुख मगर आने वाला दिनों में भी मैं UAPD को injustice होने नहीं दूँगा, मैं सरकार के ओर से यह आश्वाशन देता हूँ